नमस्कार साथियों, क्या आपने ऐसी न्यूज़ कभी सुनी है कि बहुत सारे आप गल्फ गल्फ कंट्रीज़ में रहते हैं और भी कंट्रीज़ में रहते हैं, लगभग आज तक सुनने में यही आया कि भाई इंडिया के आदमी दुबई jail में है, सिंग सऊदी jail में है या फिर कुवैत की jail में है या फिर कुछ क्राइम कर देते हैं तो उनकी वजह से इंडिया का आदमी फलानी फलानी jail में है। क्या आपने कभी ऐसा सुना कि इंडिया की जेलों में विदेशों के लोग कितने हैं? जी हाँ, और जिसमें कौन सी कंट्रीज़ के कितने लोग हैं, कितने युवा हैं, कितने बूढ़े हैं, कितने बुजुर्ग हैं, कितनी महिलाएं भी विदेशी इंडियन जेलों में पड़ी है। जी हाँ साथियों, हम रिपोर्ट के आधार पे हम बात करेंगे, सरकारी डेटा के आधार पे हम आपको बताएंगे कि भाई इंडिया में भी विदेशी लोग जेलों में पड़े हैं। जी हाँ साथियों, जिसमें नेपाल, बांग्लादेश, म्यांमार, भूटान एंड बांग्लादेश, पाकिस्तान, चीन, कनाडा, जी हाँ साथियों, बड़ी बड़ी कंट्री के लोग भी इंडियन जेलों में हैं। उन्होंने क्या क्राइम किए हैं वो तो अलग मैटर होता है, लेकिन कहीं ना कहीं गलती तो की है, तभी उनको कहीं ना कहीं उनके ऊपर मुकदमा हुआ है, केस हुआ है, फिर उनको अंदर जाना पड़ा है। और बता दूं काफ़ी सारे लोग तो jail काट रहे हैं जिनको सज़ा हो चुकी है, किसी को तो उम्र कैद तक की सज़ा हो चुकी है। जी हाँ साथियों, बहुत सारे केसों में डिटेल से बात करेंगे भाई कौन से कंट्री के कितने लोग हैं, कहाँ कहाँ हैं और इंडिया में सबसे ज़्यादा जेलों में कौन से स्टेट में कौन सी सरकार सबसे ज़्यादा जेलों में डालती है। जी हाँ, डिटेल से हमारे साथ बने रहिए, वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको नॉलेज रहे कि भाई इंडियन ही विदेशों में जेलों में नहीं है, विदेशी लोग भी इंडियन जेलों में है और क्राइम करेंगे तो भाई अंदर जाना पड़ेगा, ये तय बात है, चाहे थोड़ा टाइम निकल जाए अलग बात है, देर है कानून के सामने अंधेर नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिए वीडियो में। बता दूं दिसंबर 2019 तक का जो आंकड़ा निकल के आया है, मैं बता दूं दिसंबर 19 तक की मैं बात करूं, लगभग बता दूं 5608 विदेशी लोग इंडियन अलग अलग स्टेटों में पड़े हैं। जी हाँ, इनमें से अठहत्तर प्रतिशत, थर्टी एट परसेंट यानी प्रतिशत लोगों को सजा हो चुकी है। 53 प्रतिशत अभी अंडर ट्रायल चल रहे हैं, यानी उनका केस रनिंग में है, कोर्ट में पेशी पड़ती है, न्यायालय में पेशी अभी चल रही है। आठ प्रतिशत अन्य रीजन से एक प्रतिशत हाई प्रोफाइल jail काट रहे हैं, यानी उन्होंने कोई बड़ा क्राइम कर दिया, जैसे तस्करी हो सकती है मादक पदार्थों की या फिर मर्डर हो सकता है। बस ये हाई प्रोफाइल तो ये मान सकते हैं, इलीगल होना, चोरी करना, ये तो कोई बड़े अपराध नहीं होते, उनमें जल्दी बंदा निकल जाता है। तो एक प्रतिशत से लगभग ज़्यादा लोग अभी तक जेलों में पड़े हैं। जी अगर हम बात करें कि भाई इंडिया में सबसे ज़्यादा स्टेटों में कौन से बंदे हैं, विदेशी नागरिक सबसे ज़्यादा कौन सी राज्य सरकारों में है। जी हाँ साथियों, पंजाब की बात कर लेते हैं। सबसे पहले पंजाब है पांचवें नंबर पे। जी हाँ साथियों, विदेशों के मुकदमे विदेशी लोगों के पंजाब में पांचवें नंबर पे आता है। पंजाब की jail में लगभग 209 कैदी हैं। जी 209 कैदियों में से 40 को सजा हो चुकी है। सोचने की बात है 209 मुकदमे लगे, उसमें से 40 लोगों को सजा हो चुकी है। आपको पता है पंजाब में कौन से हैं जो तस्करी है, मादक पदार्थ कहीं ना कहीं लेते हुए, नशा करते हुए या तस्करी के मामले में पकड़े गए, उनको अंदर डाला गया है। जबकि विदेशी नागरिकों को सबसे ज्यादा अंदर डालने में बंगाल, जी हाँ साथियों, बंगाल का नंबर वन है। तेईस सौ दो हजार तीन सौ सोलह विदेशी लोग बंगाल की पंजाब बंगाल की सरकार ने अंदर डाल रखे हैं। दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है, जी हाँ साथियों, उसमें 517 लोग हैं। तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश है, 505 लोग हैं। चौथे नंबर पे दिल्ली है जिसमें चार सौ सत्तासी विदेशी नागरिक हैं। पड़ोसी राज्य हिमाचल छठा नंबर आता है, एक सौ चौवन लोग विदेशी लोग अंदर हैं। जम्मू एंड कश्मीर तेरहवें नंबर पे है जिसमें 87 पीपल्स अदर कंट्री के अंदर हैं। हरियाणा 21वें नंबर पे आता है, 47 लोग हरियाणा में अंदर हैं। इसमें सोचने की बात यह है, विदेशी नजरबंद कैदियों में 40 लोग हैं, उनमें एक महिला है। अकेले जम्मू कश्मीर की अगर बात करें, 31 जम्मू कश्मीर, दिल्ली में 7, दो अन्य जेलों में है। जी हाँ, ये आंकड़ा पिछले तीन सालों में सबसे ज्यादा बढ़ा है। आंकड़ों के अनुसार हम देखें तो अगर नेशनल क्राइम रिकॉर्ड के अनुसार देखा जाए तो बता दूं 2019 दिसंबर तक 5608 विदेशी लोग जेलों में हैं रिकॉर्ड के अनुसार, जिनमें से 4746 पुरुष हैं, 832 महिलाएं हैं विदेशी, जिनमें से 2171 सजा याफ्ता है, यानी उनको सजा हो चुकी है। 2980 लोग यानी समथिंग तीन तीन हजार लोग अंडर ट्रायल हैं जिनका केस अभी चल रहा है कोर्ट के माध्यम से। और हाई क्राइम के लिए 40 लोगों को नजरबंद किया हुआ है। जी हाँ, सरकार, वो सरकार की नजरों में है। 40 लोग ऐसे हैं जिन्होंने बड़े क्राइम किए हैं। 304 विदेशी महिलाओं सहित 2171 विदेशी लोग इंडिया में सजा भुगत रहे हैं अभी के टाइम। और जिनमें से बता दूं 900 से प्लस तो युवा हैं जो मतलब 30 साल से नीचे नीचे के हैं, 1000 के करीब। आंकड़ों के अनुसार बता दूं 2019 दिसंबर तक अलग अलग मुकदमों में उनको कोर्ट द्वारा सजा सुनाई गई है। दोषी पाए जाने के बाद में सजा सुनाई गई है कोर्ट द्वारा। अगर सजा की बात करेंगे, सजा याफ्ता स्टेट की अगर बात करें तो बता दूं अन्य जेलों के अलावा वेस्ट बंगाल की जेलों में सबसे ज्यादा हैं, तेरह एक हजार तीन सौ अस्सी हैं। उत्तर प्रदेश में 142 लोग हैं जो सजा काट रहे हैं। दिल्ली में 96 हैं, हिमाचल में 55 हैं, हरियाणा में 12 हैं, जम्मू कश्मीर में 11 हैं, असम में 66 हैं जो लोग सजा काट रहे हैं इन स्टेटों में जेलों में। सजा याफ्ता में 304 महिलाओं कैदियों में से एक सौ छियासी महिलाएं महिलाएं तो सिर्फ बंगाल में हैं। यार ये बंगाल वाला समझ में नहीं आया कि बंगाल के बंगाल में ऐसा क्या कर दिया इन्होंने।
ऐसा क्या किया वहाँ पे कि सबसे ज़्यादा विदेशी लोग बंगाल की जेलों में हैं? अगर देखा जाए तो बता दूं मैं, जेलों में सजा काटने वालों में बांग्लादेश के 1470, नेपाल के 228, म्यांमार के 155, अफ्रीका नाइजीरिया के 146, पाकिस्तान के चौरानवे नाइन्टी फोर नागरिक, श्रीलंका के 19, चीन के 6 अन्य देशों के लोग शामिल हैं। जेलों में बंद कैदियों में 18 से 30 साल के इकतालीस प्रतिशत यानी 41 प्रतिशत अठारह से 30 साल के बीच में है। और 30 से 50 साल की अगर बात करें तो 45 परसेंट है, यानी लगभग 1000 के करीब। और 50 से ऊपर की बात करें तो 290 के करीब हैं जी, यानी 13 प्रतिशत ये कैदी की संख्या बताई है मैं। Nigeria, Nepal, Pakistan, Sri Lanka, Australia, Australia के भी चार हैं, कनाडा का एक है, अन्य देशों के शामिल है। यानी कहने का मतलब है भाई, कहने का मतलब ये है कि इंडियन लोग विदेशों में, आपने सुना होगा, शायद पहली रिपोर्ट है कि मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ कि विदेशी भी इंडिया में काफ़ी सारे हैं, लगभग 6000 के करीब है, जिनमें सज़ा भी लोगों को हो चुकी है। हालांकि इंडिया के लोग विदेशों में ज़्यादा रहते हैं तो थोड़ा आंकड़ा बढ़ जाता है। जैसे ही इंडिया के लोग कितने जेलों में इसका आंकड़ा अगर आता है तो मैं आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगा। I hope ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी। जय हिंद, जय भारत।